कि नमस्कार दोस्तों रिए इसके से निगेट्वी में आप सभी लोगों का स्वाकत है जैसा कि आप लोगों को जानकारी है इकनॉमिक्स का लेक्चर जो है रेगुलर चल रहा है और इसी क्रम में जो है हम लोग आज कि इस लेक्चर में जो है अर्थिवेवस्था में लग प्रियास किया इसके पूर में और दोग इक नीटी के इंतरगत हम लोग 1948 से लेकरके 1991 और उसके 91 के बाद से लेकरके अब तक के नीतियों को जो है दो लेक्चर में प्रस्टू किया है तो आज का ये लेक्चर जो है लग उत्पर अधायों को युखा इसमें माइक्रोग इस स्टेल थोड़ा सा कम अस्तर का होता है कोई इक परिवासा नहीं दी जा सकते यह दबाद में जो है इसका कुछ फैक्ट्वल भी परिवासा हैं दी गए जिसको हम लोग भी देखेंगे लेकिन सामानी रूप में अगर पूछा जाता है तो एक ऐसी और दोगिक संद्चना जिसमें निवेश उत्पादन पूजी स्रम इत्यादि का अस्तरा पिछा कृत कम होता है ऐसे और दोगिक संद्चना वाली जो बेवस्थाओं को लग उत्दोग के नाम से जाना जाता है इसमें जो है एक मात्पूर इसमाल इच ब्यूटिफुल इस सुमाखरन के द कोई कारे किया जाये तो उसमें हर चीज को संतुलन में जो है यूज किया जा सकता है उसके बाद उसके बहितर परिडाम भी प्राप्त किये जा सकते हैं जो संतुलन और वेवस्था को प्रतिविंपित करता है तो इस सुमाखरन की जो पूछतक है इसमाल इच इस उमा खरणके बारा लेकी गई जो कुछ तक है 2006 मिन में कि यह रख़र ऑनलों ही सब्ध परियोग में लाए जाते हैं कहीं कहीं मध्यम कहीं कई पर जो मजोला तो माइक्रो इसमाल एंड मीडियम इंडर प्राइज यह तीन प्रकार के जो है स्रेंडी है उद्धोगों के जिनको की जो है MSME की नाम से जाना जाता है और इसके लिए 2006 में एक पारित किया गया और यहां पर पहली बार मध्यम या मजोले उद्धोग की बात यहां पर सुनिकार की लिए मध्यम या मजोले प्रकार के जो है उद्धोग की एक स्रेंडी है जिसको यहां पर दिया गया और 2006 के आयक्त में यह भी बताए गया था यहां जो तीन प्रकार से हैं इन तीनों के लिए निवेश की अलग अलग सीमा निधारत की गई और यह सीमा है जो है दो छेत्रों में एक जो है बी निर्माड और दूसरा जो है वो सेवा अब जैसे बी निर्माड की जो है निवेश सीमा अधिक बनाएगी सेवा की छेत्र जैसे अगर माइक्रों की बात करें इसमें 25 था और यहां पर 10 लाग था यानि कि 25 लाग तक जो है निवेश वाले बी निर्माड छेत् के लिए जो है उसकी लिए जभा बनाएगे कि भी सेवा छेतर में जो है बहुत जादें जो है निवेश की आउशिक्टा नहीं होती है क्योंकि इसमें सर्विसेस दी जाती है और भी निर्माद में ज़ता अचोंसलितरी सनियंत्र और सुम्षन रशनाव का आव सकता होती है इ में 2020 में इसमें कुछ परिवर्तन किया गया और MSME के संदर्व में उस परिवर्तन को देखना आवस्से के जिससे हम लग उद्धोग की ब्यवस्था को जो समझ पाने में सफ़ा होंगे जो है तो यह ब्यवस्था थी लग उद्धोगों की परिवासाएं यही है कि एक ऐसी अद्धोगी समस्था जिसमें जो है निवेश उत्पादन स्थ्रम पूजी का अस्तर आन्य सामान्य उद्धोगों की पेच्छा कम होता हूँ उसे लग उद्धोग का जाता इस सुमागरन की किया गया है यहां परिवर्तन किया गया है और यहां परिवर्तन यह किया गया है कि यहां पर तीनु छेत्र में जो बिनिर्माण और सेवा छेत्र के आधार पर अंतर था जो है उस अंतर को जो है वो सवात कर दिया अब यहां पर इन तीनु छेत्र के लिए यह मैस एमी छेत के लिए जो है वो निवेस की जो है सीवा को निधारेatra तुनہ निज़ारत किआा क्योंकि जैसे जैसे विकास होता है वो ऐसे हुआसे उसकी विए सक्केल निवेस की सोरोप में परीवर्द किया हो सकता क्योंि आर्थिक गर्विधियां भढ रही होती है ऐसी इस्थिति में जो उसके निवेस की सीमा को हमें सब बढ़ाया जाता है आने वाले समय में तो जहां पर पहले आपने देखा दस लाग और पच्छीस लाग था क्रमसा सिवा उभी निमार चेत्र में वहीं यहां पर निवेस की ज बात की गई है और यह उसमाल उप्डूगों के लिए बात की गई है और इस्थिति काने अटि परूआ ऑड़क्वे कऊने निमार तो पार यह व म्क Weg Heart दोने दोने को रहे लिए इसमाल उत्तों के बात की गई है और यह इसमाल उत्तों की जो है जो है डिमिट है वह था सक यह जो है दस करों के बीच में बनाए jimban के लिए जो है यानि की मजहोले या मध्धन जिसको पाजाता जिसके जा दसित 500 लारका प्रस्तृत किया गया दोहजार् 6 भी में सिसमें 20 करू अब यह देखें कि तीनों को इसमें 10 इस से इसमें 10 यह पर यहां पर इस हैं और बात कहीं गई नहीं तॉड़े टर्टनोबर यानि कि कारोवार तैना कि गोई सीव कि कि बाहर ऑट रहे हैं बहुता है तो सारी की चीजों को जो आंक्रा बीसिकली होता हो कारोबार कहलाता उस बित्ति वर्ष के लिए एक निश्चित सीमा होती है उसकी बर्ष की तो इस सभी में जो है पाँच ब्रूना बताया गया और दस कागत पाँच करेंगे भुना ये जो 50 हो जायगा और इसी तरीके से जो है ये 5 गुना करेज़ींगे ते ये सब्सक्राइगा लग कि दोने हैं परिभासाओं की उसमें ये है कि 것으로 शेक्टर के अपारोबार जो है वह पच्छास करून है तो उसे इसमार माना जाएगा इसी तरीके से जो मेडियम के लिए है कि अगर कोई और दोगिक संद्रशना जो कि 20 करून के निवेश से और 100 करून तक के जो है वारसी कारवार के लिमिट में काम करता है वो कहलाएगा मेडियम इंतर यानि कि मौझ होलिवुद्धों की सिर्वी तो यह कुल मिला करके आपको MSME में दो जो है व्यवस्थाएं है एक तो 2006 का आइट है आपको धिहां में रखना है और दूसरा इसमें जो है वो मई 2020 में जो परिवर्तन किया गया है क्योंकि दोनों के बीच में सेवा बिन्दमार का अंतर समाप्त कर दिया गया और निवेस तथा टर्लोबर के आधार पर उसकी परिवासाएं निश्चित और निर्धारित की गई तो यह थी व्यवस्था कुछ लग गुंदोगों के छेत्री है अब आपने जो हैं लग गुंदोगों को समझ लिया होगा कि कि इस तरीके की उगदोग है इसमें वही अंतर के लिए जो है सामानी दोगों से इसमें निवेस पूजी स्रम उत्पादन सारी चीजी जो है अपे च्छाक्रित कम होती है अब इसका जो है महत्तुद अब हम देखिए में इसमे में इन तो स्रेडिया बना दी गई लेकिन इस सभी को जो है मिला करके लग उद्दोगों के भूप में हम लोग पढ़ लेते हैं कि लग का मतलब यह हो गया कि सामान जो बड़े उद्दों की घराने उसकी अवेच्छाक्रित कुछ छोटे लेकिन कुछ तक्नीकी कारणों से हम लोग डिफरेंस को जो है देखते हैं कि जिससे उसकी परिभासा बनाई जा सेगे लेकिन जब हम समस्या उसके योगदान इत्यात को देखेंगे तो लग उद्दोग एक ब्याफक जो है संदर्व में उसको देख लेंगे तो यहाना पर जो है जब हम इकानवी में कोई बात करते हैं तो GDP को जो ध्यान में रखा जाता कि कोई भी जो एक्टिविटी है वो किस तरीके से GDP में अपना महत्रपूर योगदान दे रही है तो GDP में जो है इसका पूल मिला करके जो है मैसमी सेत्र का जो आठ प्रिस से तो रोल है बहुत इस तीरों को मिला दिया जाए तो बहुत बड़ा खेत्र जो बन जाता है चानिस पर इसका निर्याक हो देखा जाया ? कि और को करने में भी इसकी महात्पून भूमिका होती है, थिर्यीटी वे एक ऐसा सैक्टर है जहांपर कोई भी जो है अदोगिक गद्विधियों को जो है कम निवेश पूजी के माध्यम से सुरू कर सकता है इसलिए जो है यह कहा जाता है कि केवर बड़े अदोगी घरा नहीं नहीं बलकि कोई भी जो है उद्वी बड़े ब्यक्ति जो है वी कम शमताक निवेश कम स्रम क्रम पूजी के माध्यम से भी इस ठापित कर सकता है और धीरे धीरे अपना विकास कर सकता है तो इसलिए जो है देश के अलगलग छेत्रों में अलगलग जगोंप चाहे वबेक्ति के आधार पर हो चाहे छेत्र के आधार पर कुछी लोगों और कुछी छेत्रों तक उद्दोग अधापि नहीं होंगे बलकि अन्य छेत्रों में भी होगे और धेर धेरे उनको कुछ सरकार सुभी धाये भी देगी परोट्चाहन देगा तो इसलिए वो आसमानता को कम करेंगी और देश में एक समानता की जो है आधाना पैदा होगी तो आसमानता को कम करने सहरी प्लायन को भी रोकेंगे सहरी प्लायन यह भी एक महत्पूर्ण एकानमी की समस्या तो सहरी प्लायन को भी जो यह समाप्त करेंगे क्योंकि जब लोगों को रोजगार अपने आसपास के छेत्रों में मिल जाएगा तो वो सहर रोजगार ढूटनी के लिए क्यों जाएंगे तो ऐसे इस्तिती में ग्राविट चित्रों में आज भी एक अधारा है कि पर देखेंगे तो दिल्ली और बंबई लोग कमाने के लिए जा रहा है क्यों जा रहा है क्योंकि उनको अपने आसपास रोजगार भेतर धंचे नहीं मि मिल सके तो काम न मिलने के कांट से देली बंबई कमाने के लिए जाते हैं तो ऐसी इस्तिती में अगर लग उद्दोग स्थापित होगे तो जिसको अस्थापित करने लिए बहुत बड़े स्रम पूजी सहास की जावत नहीं होगी तो इस तरीके से जो अगर यह उद्दोग की छेत्र में यह सारी चीजी जो कहीं ने कहीं उसमें दिखाई परती है आठ परसेंट चार्जीज़ पर्षेंट असमानता को कम करती है और सहरी प्लाइं को कम करती है कभी पॉइंट वह भी ध्यान में रख लेना चाहिए क्यूंकि एक्जाम में जब आप लिखेंगे पुमिका है लेकिन इसकी कुछ समस्या है जिसे देख लेंगे अच्छी माल की समस्या है बिदूत की समस्या है परिवहन की समस्या है जो परिवहन से जाएंगे हम कहीं अस्थान पर लेजिकर के तब उसका बीपढन हो जाएगा बीपढन मने बिक्री बेचना और इसी तरीके से जो परतियस परदह परतियस परदह किसे होगा बड़े बड़े जो है अस्तर के समस्यां, बिदुत द्जुम्स्यां, पुजी परिवाहन, ऐप्रदंब ब्रतियस परदा ये जो है यह सारी चीज़ों की लेकिन पर्रत्यस परदा डालिठी ये परिवर्तन करके बन जाता है लेकिन अब पर पड़ रहा है तो इस तरीके से यह कांसेप्ट होता है जिसको हम लोग समझ लेते हैं तो इन ही चीजों को जो है एक जाम में लेखने में आपको जो मदद मिलता है तो यही है कुछ सब्सक्राइब करें तो इसके सभी पच्छों को देखेंगे ताकि सभी पच्छों को जो है आप तयार कर से के एक जो है अभी यह प्राइब आप अभी दिखेंगे कि सरकार के द्वारा जो है किस तरीके से जो अभी तक प्रयास यह नहीं स्क्रेड में थोड़ा सा हम लोग उसे भी देख लिए कर सरकारी प्रयास कर सरकारी प्रयास कि इसमें पहली बाद तो कुछ समीतियां वर आईगी है उसको देख लेंगे कि कुछ ध्यान में रखना है नायर समीति एक और चीज़ें पिछली लेक्चर में जो है बात कर रहे थे आपने उनीश्व पचास इस भी में जो है किवारी समीत बनी थी जिसके रेकमेंडेशन की आधार पर सीका और भी आईएफ फार्म यानि कि सिक इंडस्ट्रीज सीक फाइनेंसियर रीकॉंस्ट्रक्शन भी आई एफ आउ यह दोनों बनाए गयते तो वो सामानी उद्धोगों के लिए जो है बनाया गया था है और किसको चालू किया सकता कि इसको पुन्रद्धा के समझ से इन सभी विश्यों पर बनाया गया था इसी तरीके से महात्पून समीति इससे सवाल भी परिच्छा में कई बार पूछा गया है आविध हुशेयन समीति यह 1997 में बनाया गया इसने तीन करोड की जो है इसने करोड की एक लिमिट बनाया और दूसरा इन्होंने कहा कि जो आर मेरा सेट कमिटी बनाएगे जो की हाथ करगा के लिए समर्पे थी इन्हों ने राष्टी हाथ करगा रिड कोस को बनाये जाने कर रिक्मेंडेशन किया तो बेसिकली यह कोई कुछ समीतिया थी जो लगुद्धों की छेप में काम कर रही थी नायर समीत आगी दूसरे हैं समीति और हथ करगा के लिए जो मीरा सेट समीति बनाएगे यह कई बार जो परिच्छा में लगुद्धों के लिए जो पूछा जा चुका है तो यह समीतिया थी इस समीतिया थी इनकी कुछ जो है इकमेंडेशन थे जो हम लोगों ने देखा तो इसे भी ध्यान में थोड़ा सा र इसमाल इंडेश्ट्रीस डिफलप्मेंट आरगंजेशन चेंड सेशन आप यह इसमाल इंदफ्रीस डिफलप्मेंट आरगंजेशन जो घ्था इसका नाम भी था तो लग उद्दोगों के जो भिकास के लिए जो है नीती जो है नीती के छेतर में जो एक समनवेक एजनसे की रूप में इसने काम करना जो सुरू किया 1925 में जो है निशनल इसमार इंड़स्ट्री कार्पोडिशन के लग उद्दोगों की विकास के लिए जो है विभिन प्रकार की यूप्तियों विविन प्रकार के जो मसीरी धाचा उपलब्ध करने का जो कांक जो संबंधित जलों में जिला उभ्दूग केंद्र की इविए गरी इसके बारे और किस तरीके से यह लग लग उद्धोग खेत्र आपके लिए अच्छा कर सकता है आपके आया का स्थाफना की गई और 1986 कपी के स्थाफणा की गई काप पार्ट के स्थाफणा की गई 1946 में Pamprane Tiap Sort kong suddenly tax exchange & Rural Technology इसके शीन निक्ताफन चाहएद मेरी ऐसमी जब की गई और यह मुख्य रूप्से काप आर्ट का जो काम था ज़त वह लगदो के छेतर में जो तो जितनी भी टेकनोलोजी प्रियुक्तोर ही उसमें समन्न में का काम करती थी और जो स्वेक्षिक संगठन थे उसको जो है आर्थिक सहायता देने तो अगर यह कहा जाए कि फॉर्म सी संस्था संगठन है जो लगुद्दोगों की छेतर में काम करने वाले इकाईयों को जो आ स्थापना की गई तो यह 1986 में 1990 में आ करके एक और महत्पूर संग्रंथ जो कई बार परिच्छा में पूंचा गया है इसको हिंदी में बिलिखा रहता है सीडवी और इसमाल इंड़स्ट्रीज डेवलप्मेंट बैंक आफ इंडिया इसमाल इंड़स्ट्रीज डेवलप्मेंट बैंक आफ इंडिया सीडवी यानि की भारतिय लगुद्दोग विकास बैंक की अस्थापना की की जिसका मुख्याले जो है वो लखनव में है यह कई बार यह परिच्छा में सवाल भी पूछा गया है 1990 में स्थापित की लिए है यहां पर अस्थापित है यह मुख्य रूप से काम करता है लगुद्दोग की छेत्र में जो काम करने वाले विविंट संगठ्लों में समन्वें करना और लगुद्दोगों को जो है वित में स्थाफित की गई और 1929 में आकर के सिड़ी यानि कि स्माल इंडर्स्ट्रीज डेवलप्मेंट बैंक ओफ इंडिया की स्थावना की कि जिसका मुख्याले लखनों में है और एक और महत्पूर्ण प्रारम किया गया जो योजना 1929 में DRD है दिस्टिक्रूरल डेवलप्मेंट एजनसी की जो है पहल की गई यह एजनसी के द्वारा अभीकरण के द्वारा ग्रामिट छेत्रों के विकास को जो तीब्र करने का कार जो किया गया और DRD में जो केंदर और राजे का जो अंस है वो 75 और 25 का है तो यह कुल मिला करके जो है लगुद्दोगुं की छेत्र में जो महत्पूर्ण परियास था तो लगुद्दोगुं की हम लोगों ने सामान रूप से परिभासा देखा और अक्ट जो 2016 में बना पुना 2020 में आकर कि उसमें कुछ परिवर्तन किये गए उसका क्या रोल है एक तो उम्मेद करते हैं कि इसके माध्यम से आपको लगुद्दोगुं की बारे में उसके रोल के प्रॉब्लम्स और सरकार के प्रयास के बारे में महत्पूर जानकारी मिली होगी तो आप इसका विधिवर्त धंक से अध्यन कीजिए और इसके माध्यम से अपनी टॉपिक को लेक्चर को आप तयार कीजिए अपने इस विषय के साथ अन्य विषयों का भी जो है ध्यनाब चारी करते रहे हैं तो आज की इकनामिस के लेक्चर में बस इतना ही पुना अगले लेक्चर में एक नए टापिक के साथ मिलेंगे तब तक के लिए नमस्का